नमस्कार दोस्तों, daily current affairs के session में आपका स्वागत है। आज के session में अपन 8 से लेकर 12 February 2024 यानी पिछले पाँच दिनों के current affairs के बारे में डिटेल एनालिसिस और स्टैटिस्टिक्स जीके के साथ डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के आज के session को शुरू करते हैं। आज के session का पहला क्वेश्चन क्या है? मुख्यमंत्री वयोश्री योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो महाराष्ट्र। महाराष्ट्र राज्य के अंदर मुख्यमंत्री वयोश्री योजना को शुरू किया गया है। इस योजना का टोटल खर्च कितना होगा? तो 480 करोड़ रुपए का खर्च होगा मुख्यमंत्री वयोश्री योजना का। इसके अंदर शारीरिक या मानसिक विकलांगता से पीड़ित 15 लाख वरिष्ठ नागरिकों को लाभ दिया जाएगा। वरिष्ठ नागरिकों को 3000 रुपये का भुगतान किया जाएगा। वरिष्ठ नागरिक किनको माना गया है? जो पैंसठ वर्ष से अधिक उम्र के नागरिक हैं उनको ये लाभ मिलेगा। तो आपको ध्यान रखना है, मुख्यमंत्री वयोश्री योजना महाराष्ट्र सरकार ने शुरू की है। पिछले कुछ दिनों में मैंने कौन कौन सी आपको योजनाएं बताई हैं उसका एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। My school my pride अभियान है वो हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू किया था। मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान है वो असम राज्य सरकार ने शुरू किया था। हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान मैंने 26 जनवरी को आपको पढ़ाया था, जगदीप धनखड़ ने शुरू किया था जो कि भारत के उपराष्ट्रपति हैं। महतारी वंदना योजना छत्तीसगढ़ राज्य सरकार ने शुरू की थी। अपना विद्यालय कार्यक्रम हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू किया था। युवा निधि योजना कर्नाटक राज्य सरकार ने शुरू की थी। कॉलेज फंगतासी मिशन मणिपुर राज्य सरकार ने शुरू किया था। आरोग्यश्री योजना है वो आंध्र प्रदेश राज्य सरकार की है। कूपा हाइड्रो स्टोरेज परियोजना गुजरात राज्य सरकार की है और अभय हस्तम कार्यक्रम तेलंगाना सरकार का है। इसमें नया एड ऑन कर लेना, मुख्यमंत्री वयोश्री योजना है वो महाराष्ट्र सरकार ने शुरू की है। महाराष्ट्र के बारे में कुछ स्टैटिक्स जीके मैं आपको कवर करवा देता हूं जो एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। महाराष्ट्र क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा राज्य है। पहला सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से तीसरा सबसे बड़ा राज्य आपसे पूछो तो आप बता देना महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की सबसे लंबी नदी है गोदावरी, जो कि दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी भी है। और जो नागपुर है जिसको संतरों की नगरी बोलते हैं, ये भी महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। महाराष्ट्र का सबसे प्रसिद्ध त्योहार है गुड़ी पांडवा। बात की जाए लोनार झील की तो वह भी महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। अजंता एलोरा की गुफाएं भी महाराष्ट्र के अंदर। छत्रपति संभाजीनगर जो औरंगाबाद में पड़ता है वहां पर स्थित है। और महाराष्ट्र में विधान परिषद की सदस्यता संख्या कितनी है? 78 अठहत्तर। इसके अलावा महाराष्ट्र के राष्ट्रीय उद्यान इंपॉर्टेंट है, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो कौन कौन से राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र के अंदर स्थित है? संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में स्थित है। चंदोली राष्ट्रीय उद्यान, टडोबा राष्ट्रीय उद्यान, नावेगांव राष्ट्रीय उद्यान, गुगामल राष्ट्रीय उद्यान और जवाहरलाल नेहरू पेंच राष्ट्रीय उद्यान, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र के अंदर स्थित है। तो ये स्टेटिक्स जीके आपको याद रखना है। महाराष्ट्र को लेकर जो स्टेटिक्स जीके था वो सारा मैंने कवर करवाने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट की क्वालिटी और मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल वाला आइकन प्रेस कर लेना। इससे क्या होगा तो प्रतिदिन सुबह छह बजे आपको daily current affairs नाम से एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा, जिसमें उस दिन के current affairs को अपन डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स जीके के साथ कवर करते हैं। पिछले पाँच दिनों की क्लास एक साथ क्यों ले रहे हैं? तो पिछले पाँच दिनों से मेरा स्वास्थ्य कुछ ठीक नहीं था, तो इसके चलते पिछले पाँच दिनों का current affairs मैं आपको एक साथ कवर करवा रहा हूँ। इसके बाद आपको प्रतिदिन सुबह छः बजे पंद्रह मिनट की एक क्लास मिलेगी, जिसमें उस दिन के current affairs को अपन डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स जीके के साथ कवर कर लेंगे।
अगर आपको प्रतिदिन daily current affairs की पीडीएफ चाहिए तो वो मिलेगी Telegram channel पे। Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक है, वहां से आप Telegram channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, एक अच्छा सा कर दीजिए कमेंट। अगला क्वेश्चन क्या है, भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? तो कर दिया गया है 6 से 9 फरवरी के मध्य भारत ऊर्जा सप्ताह 2024 का आयोजन किया गया था। आयोजन किसने किया था, पूरा मैटर क्या है वो अपन अगली स्लाइड पे डिस्कस कर लेते हैं। भारत ऊर्जा सप्ताह का उद्घाटन किया था प्राइम मिनिस्टर मोदी ने। आयोजन हुआ था 6 से 9 फरवरी 2024 के मध्य। आयोजक कौन थे? तो पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय, भारतीय पेट्रोलियम उद्योग महासंघ, इन दोनों ने मिलकर इसका आयोजन करवाया था। प्रायोजक कंपनी कौन थी? तो सऊदी अरब की जो राष्ट्रीय तेल कंपनी है सऊदी अरामको, ये प्रायोजक कंपनी थे। इसके अंदर 17 ऊर्जा मंत्रियों ने भाग लिया था और 900 से अधिक प्रदर्शक इसके अंदर आए थे। प्रमुख सम्मेलन अपन ने पिछले कुछ दिनों में क्या पढ़ा है उसके एक बार रिवाइज कर लेते हैं। भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 है वो नई दिल्ली के अंदर हुआ था। इंडस फूड 2024 है वो ग्रेटर नोएडा के अंदर हुआ था। 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2024 है वो नासिक के अंदर हुआ था। इंटरनेशनल पर्पल फेस्ट 2024 है वो गोवा के अंदर हुआ था। कोप 28 2023 है वो संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई के अंदर हुआ था। अठारहवां जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 हुआ था, वो नई दिल्ली भारत के अंदर हुआ था। पंद्रहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 के अंदर दक्षिण अफ्रीका के अंदर हुआ था। Vibrant Gujarat global trade show 2024 Gandhinagar Gujarat के अंदर हुआ था। तो ये पिछले कुछ दिनों में अपने प्रमुख सम्मेलन पढ़े थे जिसका मैंने आपको रिवाइज करवा दिया है। अगला क्वेश्चन, भारतीय सेना के उप प्रमुख कौन बने हैं? तो उपेंद्र द्विवेदी। उपेंद्र द्विवेदी भारतीय सेना के नए उप प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं। लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी की ये फोटो है और इन्होंने lieutenant general M V Suchindra Kumar का स्थान लिया है। तो इनसे पहले भारतीय सेना के उप प्रमुख थे lieutenant general M V Suchindra Kumar और उनकी जगह नए लेफ्टिनेंट जनरल उपेंद्र द्विवेदी हैं, वो भारतीय सेना के नए उप प्रमुख बने हैं। उपेंद्र द्विवेदी को परम विशिष्ट सेना मेडल और अति विशिष्ट सेवा मेडल से नवाजा जा चुका है। दोनों मेडल अलग अलग है, एक तो है परम विशिष्ट सेना मेडल, एक है अति विशिष्ट सेवा मेडल। ये दोनों मेडल मिल चुके हैं उपेंद्र द्विवेदी को। ये उनकी एक फोटो है। बात की जाए इंडियन आर्मी की, तो इसकी स्थापना स्वतंत्रता से पहले तो 1 अप्रैल अठारह सौ पंचानवे को हुई थी और स्वतंत्रता के बाद इसका पुनर्गठन 26 जनवरी 1950 को हुआ था। इंडियन आर्मी डे है वो प्रतिवर्ष अपन 15 जनवरी को मनाते हैं। भारतीय सेना के पहले भारतीय सेनाध्यक्ष अगर आपसे पूछे तो आप बताओगे जनरल के एम करियप्पा। तो दोनों चीजों का आप ध्यान रखोगे। भारतीय सेना के पहले भारतीय सेना अध्यक्ष जनरल के एम करियप्पा। पिछले कुछ दिनों के अंदर जो पैरामिलिट्री फोर्स है उनके अंदर जो नए चीफ्स बने हैं उनके बारे में अपन क्या क्या पढ़ा है उसका रिवाइज मारते हैं। महानिदेशक कौन बने हैं? एसएसबी के नए महानिदेशक बने हैं दलजीत सिंह चौधरी। इसके अलावा आईसीजी के नए महानिदेशक बने हैं राकेश पाल, जो कि आईसीजी के 25वें महानिदेशक हैं। इसके अलावा एनडीआरएफ के नए महानिदेशक कौन बने हैं? अतुल करवाल। अतुल करवाल एनडीआरएफ के महानिदेशक हैं। बीएसएफ के महानिदेशक कौन है? तो नितिन अग्रवाल। नितिन अग्रवाल वर्तमान के अंदर बीएसएफ के महानिदेशक है। सीआरपीएफ के महानिदेशक है अनीश दयाल सिंह। अनीश दयाल सिंह सीआरपीएफ के महानिदेशक है। सीआईएसएफ के महानिदेशक है नीना सिंह। नीना सिंह सीआईएसएफ की वर्तमान में महानिदेशक है।
एनएसजी, एनएसजी के महानिदेशक है एम ए गणपति। एसपीजी के निर्देशक कौन है? तो आलोक वर्मा एसजीपी के नए निर्देशक हैं। आईटीबीपी के महानिदेशक कौन है? तो राहुल रसगोत्रा। राहुल रसगोत्रा आईटीबीपी के महानिदेशक है। एनसीसी के महानिदेशक है गुरबीर पाल सिंह। गुरबीर पाल सिंह एनसीसी के महानिदेशक है, तो आपको ध्यान रखना है। और डिफेंस रिलेटेड Current Affairs अपन ने पिछले कुछ दिनों में क्या पढ़ा उसका एक बार रिवाइज मार लेते हैं। इंडियन एयरफोर्स 17 फरवरी को पोखरण में वायु शक्ति एक्सरसाइज 2024 आयोजित करेगी, यानी 17 फरवरी जो 3 दिन बाद के अंदर वायु शक्ति एक्सरसाइज 2024 आयोजित होने वाला है पोखरण के अंदर। पोखरण कहाँ पर है? जैसलमेर के अंदर है, राजस्थान के उत्तर पश्चिम में एक जिला है जैसलमेर, वहाँ पर पोखरण है, वहाँ पर वायु शक्ति एक्सरसाइज 2024 है, वो इंडियन एयरफोर्स 17 फरवरी को आयोजित करेगी। भारतीय नौसेना ने 2024 को नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया है, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, नौसेना नागरिकों का वर्ष 2024 को घोषित कर रखा है। प्रीति रंजक भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है, तो यह है प्रीति रंजक और ये भारतीय सेना की पहली महिला सूबेदार बनी है। भारतीय सेना के मोबाइल ब्रिगेड सिस्टम सर्वत्र विकसित किया है भारतीय सेना ने। इसके अलावा भारतीय सेना के जो पूर्व जनरल है एम एम नरवणे, उनकी आत्मकथा उन्होंने खुद ने लिखी है 4 स्टार ऑफ डेस्टिनी नाम से, तो यह है नरवणे साहब। अगला क्वेश्चन, किस देश ने भारतीय नागरिकों के लिए वीजा मुक्त यात्रा नीति की घोषणा की है? तो ईरान। ईरान ने भारतीय नागरिकों के लिए वीजा मुक्त यात्रा नीति की घोषणा की है। नीति क्या है? तो ये फ्री वीजा नीति है और ये केवल पर्यटन के उद्देश्य से ही मान्य होगी। ये सुविधा 6 महीने में एक बार प्रदान की जाएगी। इसके अंतर्गत पर्यटक ईरान में अधिकतम 15 दिनों तक रुक सकते हैं। हाल ही में श्रीलंका और थाईलैंड ने भारत के लिए फ्री वीजा सुविधा भी शुरू की थी। बात की जाए ईरान, ईरान की राजधानी है तेहरान। मैप के अंदर ईरान यहाँ पर है, ये है भारत, और भारत के उत्तर पश्चिम के अंदर यहाँ पर देश है ईरान, जिसकी राजधानी तेहरान है। वर्तमान के अंदर ईरान के राष्ट्रपति हैं इब्राहिम राइसी। मुद्रा चलती है ईरानियन रियाल। ईरान का प्राचीन नाम है फारस, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, कई बार एग्जाम में सीधा सीधा पूछा जाता है, 3 स्टार लगा लेना। ईरान का प्राचीन नाम क्या है? तो फारस है। ईरान दुनिया का सबसे बड़ा शिया मुस्लिम देश है। ईरान दुनिया का सबसे बड़ा शिया मुस्लिम देश है। कैस्पियन सागर तट और हिंद महासागर तट दोनों के साथ सीमा साझा करने वाला ईरान दुनिया का एकमात्र देश है। ये ईरान को लेकर बहुत ही शानदार फैक्ट है जिसको आप याद करोगे। कैस्पियन सागर तट और हिंद महासागर तट दोनों के साथ सीमा साझा करने वाला ईरान दुनिया का एकमात्र देश है। यह है इधर कैस्पियन सागर और यह है हिंद महासागर। इन दोनों के साथ कोई तटरेखा साझा कर रहा है तो इधर की जो ईरान की सीमा है वो तो लगती है हिंद महासागर के साथ, इधर की सीमा लगती है कैस्पियन सागर के साथ। तो दोनों महासागरों के साथ अगर कोई तटरेखा साझा करता है तो वो है ईरान। इसके अलावा हाल ही में ईरान ने महेदा केहान 2 और हल्फ 1 उपग्रह को लॉन्च किया है। फारसी भाषा है ईरान की और फारसी भाषा को भारत की 9वीं शास्त्रीय भाषा बनाया गया है, जो कि जनवरी में मैंने आपको Current Affairs में पढ़ाया था।
अगला क्वेश्चन, किस संस्थान ने हाइपर वेलो-, वेलोसिटी टनल का सफल परीक्षण किया है? तो आईआईटी कानपुर। आईआईटी कानपुर ने हाइपर वेलोसिटी टनल का सफल परीक्षण किया है। ये क्या है? तो आईआईटी कानपुर ने भारत के पहले हाइपर वेलोसिटी एक्सपेंशन टनल सुविधा को परिसर में स्थापित किया है। ये वो टनल है। टनल की लंबाई 24 मीटर है। आईआईटी कानपुर के विशेषज्ञों ने इसे जिगर ठंडा या एस टू सुविधा का नाम दिया। इसका नाम क्या दिया? जिगर ठंडा या एस टू सुविधा। ये टनल जेट उड़ानों और बैलिस्टिक मिसाइल के परीक्षण में मददगार साबित होगी। ये भारत की पहली हाइपर वेलोसिटी एक्सपेंशन टनल सुविधा है। सुरंग में 3 से 10 किलोमीटर प्रति सेकंड के बीच उड़ान गति प्राप्त की जा सकती है। जो भी जेट उड़ान है और बैलिस्टिक मिसाइलें हैं उनका परीक्षण करने में ये मिसाइल, ये जो टनल है वो मददगार होगी। और ये किसने बनाई है? तो आईआईटी कानपुर ने बनाई है। आईआईटीज को लेकर एक क्वेश्चन एग्जाम में कम से कम पूछा जाता है और जो भी अपने आईआईटीज को लेकर पिछले कुछ दिनों में क्वेश्चन पढ़े हैं उसका एक बार रिवाइज कर लेते हैं। आईआईटी कानपुर के अंदर कृत्रिम बारिश कराने की तकनीक को विकसित किया गया था और जो आईआईटी दिल्ली है उसने अबू धाबी में अपना कैंपस स्थापित किया है। आईआईटी मद्रास है वो तंजानिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित करेगा। क्यूएस एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2024 के अंदर जो आईआईटी बॉम्बे है उसको 40वां स्थान मिला था और आईआईटी दिल्ली को 46वां स्थान मिला था। इसके अलावा अपन ने क्या इंपॉर्टेंट Current Affairs पढ़ा आईआईटीज को लेकर, तो अपन ने पढ़ा था कि 2023 के अंदर मिस्र के राष्ट्रपति अब्दुल जो फतेह अल सीसी है उन्होंने आई आईआईटी इंदौर के छात्रों को global best M government award प्रदान किया था और आईआईटी मद्रास ने स्वदेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम बार ओएस विकसित किया था। तो अपन ने ये पिछले कुछ दिनों के अंदर इंपॉर्टेंट Current Affairs पढ़ा था आईआईटीज को लेकर, जिनको आपको याद रखना है और इसके अंदर नई चीज आप जोड़ लेना। जो जेट उड़ान और बैलिस्टिक मिसाइल है उनके परीक्षण में मददगार जो पहली हाइपर वेलोसिटी टनल है उसका सफल परीक्षण किया है आईआईटी कानपुर ने। अगला क्वेश्चन, विश्व पुस्तक मेले 2024 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो नई दिल्ली के अंदर। नई दिल्ली के अंदर विश्व पुस्तक मेले 2024 का आयोजन किया जाएगा। ठीक है, कब होगा? तो 10 से 18 फरवरी के मध्य। तो ये दो दिन पहले ये मेला शुरू हुआ था। कहाँ पर होगा? प्रगति मैदान नई दिल्ली के अंदर विश्व पुस्तक मेले 2024 का आयोजन किया जाएगा। इसके अंदर जो गेस्ट कंट्री है वो कौन सी है? तो सऊदी अरब है। ऑर्गेनाइजर कौन है? तो नेशनल बुक ट्रस्ट जो एनबीटी है, नेशनल बुक ट्रस्ट है, वो इसका आयोजन करवा रही है। नेशनल बुक ट्रस्ट के निदेशक कौन है अभी वर्तमान में? तो युवराज मलिक है। Yuvraj Malik national book trust के भी वर्तमान में निदेशक हैं। नेशनल बुक ट्रस्ट की स्थापना कब हुई थी? तो 1957, 1957 में नेशनल बुक ट्रस्ट की स्थापना हुई थी। विश्व पुस्तक मेले का पहला आयोजन उन्नीस सौ बहत्तर के अंदर हुआ था और जो 2024 का आयोजन है वो 10 से 18 फरवरी के मध्य प्रगति मैदान नई दिल्ली के अंदर होने जा रहा है। मेले से संबंधित अपन ने इंपॉर्टेंट Current Affairs क्या देखा है उसका एक बार रिवाइज मार लेते हैं। श्रावणी मेला हो झारखंड के देवघर के अंदर लगता है। वैश्विक आयुर्वेद मेले का आयोजन तिरुवनंतपुरम केरल के अंदर किया जाता है। एशिया का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय खाद्य और आतिथ्य मेला है वो कहाँ पर हुआ था आयोजित? नई दिल्ली के अंदर आयोजित हुआ था। इसके अलावा 2023 में पहली बार पंजाब गवर्नमेंट के द्वारा झिंगा मेला आयोजित किया गया था, इसको 3 स्टार कर लेना।
ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। जो झींगा मेला है उसका आयोजन किस सरकार ने किया था? तो पंजाब गवर्नमेंट ने किया था। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला 2023 है वो स्पेन की राजधानी मैड्रिड में आयोजित किया गया था। उधमपुर जो जम्मू कश्मीर में पड़ता है वहां पर गोले मेले का आयोजन किया गया था। इसको टू स्टार लगा लेना, ये भी इंपॉर्टेंट है। गोले मेले का आयोजन कहाँ पर हुआ था? उधमपुर जम्मू कश्मीर में हुआ था। भारत के प्रमुख मेलों की बात की जाए तो जो गंगा सागर मेला है वो पश्चिम बंगाल में पड़ता है। कुंभ का मेला तीन जगह पर पड़ता है, चार जगहों पर पड़ता है। कहाँ कहाँ पर? प्रयाग, हरिद्वार, उज्जैन और नासिक के अंदर। पुष्कर मेला राजस्थान के अजमेर के पास में पड़ता है। सोनपुर मवेशी मेला है बिहार के अंदर पड़ता है। हेमिस गोम्पा मेला लद्दाख के अंदर है। अंबुबाची मेला आसाम के अंदर पड़ता है। कोलायत का मेला राजस्थान के बीकानेर में पड़ता है। बेणेश्वर धाम मेला राजस्थान के दक्षिण के अंदर पड़ता है और चंद्रभागा मेला राजस्थान के झालरापाटन झालावाड़ के अंदर बढ़ता है। तो ये भारत के कुछ प्रमुख मेले थे। तो ज्यादातर मेले तो राजस्थान में भरे जाते हैं, लेकिन आप ध्यान रखना झींगा मेला है वो पंजाब गवर्नमेंट ने शुरू किया था और जो गोला मेला है वो उधमपुर जम्मू कश्मीर के अंदर आयोजित हुआ था। विश्व पुस्तक मेला है वो 10 से 18 फरवरी के मध्य प्रगति मैदान नई दिल्ली के अंदर आयोजित होगा, जिसके अंदर गेस्ट कंट्री सऊदी अरब है, ऑर्गेनाइजर नेशनल बुक ट्रस्ट है। नेशनल बुक ट्रस्ट के वर्तमान में निर्देशक युवराज मलिक है और नेशनल बुक ट्रस्ट की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर हुई थी और विश्व पुस्तक मेले का पहला आयोजन उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। अगला क्वेश्चन क्या है? गुरु श्री प्रभुपाद की 150वीं जयंती कार्यक्रम का आयोजन कहाँ किया गया था? तो नई दिल्ली के अंदर। नई दिल्ली के अंदर जो प्रभुपाद है, गुरु प्रभुपाद है, उनकी डेढ़ सौवीं जयंती के कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। ठीक है, कौन है ये? तो गुरु श्री श्री प्रभुपाद की डेढ़ सौवीं जयंती का कार्यक्रम भारत मंडलम दिल्ली के अंदर हुआ था। कहाँ हुआ था? भारत मंडलम दिल्ली के अंदर। कार्यक्रम के अंदर पीएम मोदी शामिल हुए थे। एक स्मारक टिकट और एक सिक्का भी जारी किया गया था। ये है प्रभुपाद, गुरु प्रभुपाद की एक फोटो है। गुरु प्रभुपाद के बारे में बात की जाए तो इनका जन्म 1 सितंबर अठारह सौ छियानवे कोलकाता के अंदर हुआ था। ये गौड़ीय मिशन के संस्थापक थे, जो गौड़ीय मिशन थे उसके संस्थापक थे। वैष्णववाद से संबंधित थे और इस्कॉन के संस्थापक थे। इस्कॉन के संस्थापक वैष्णववाद से संबंधित थे, गौड़ीय मिशन के संस्थापक थे और इनका जन्म 1 सितंबर अठारह सौ छियानवे को कोलकाता में हुआ था। ये इनकी एक फोटो है और अभी इनकी डेढ़ सौवीं जयंती का एक कार्यक्रम रखा गया था जो कि नई दिल्ली के अंदर भारत मंडलम के अंदर आयोजित हुआ था, जिसके अंदर मुख्य अतिथि के रूप में पीएम मोदी शामिल हुए थे। उस समय मोदी ने एक स्मारक टिकट और एक सिक्का भी जारी किया था प्रभुपाद का। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उससे पहले पीएम मोदी को लेकर पिछले कुछ दिनों में जो इंपॉर्टेंट current अफेयर पड़ा है उसका रिवाइज कर लेते हैं। पीएम मोदी ने गोवा के अंदर ओएनजीसी सी सर्वाइवल सेंटर का उद्घाटन किया था। भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो दिल्ली के अंदर आयोजित किया था मोदी ने। पीएम मोदी ने प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना लॉन्च की थी। इसके अलावा पीएम मोदी ने नासिक में सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किया था। प्रधानमंत्री ने लक्षद्वीप में ग्यारह सौ छप्पन करोड़ रुपए की परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया था। प्रधानमंत्री ने पंडित मदन मोहन मालवीय की संग्रहित कृतियों के ग्यारह खंडों की पहली श्रृंखला का अनावरण भी किया था। ये तो आप जानते हो, फोटो है मोदी जी की। अगला क्वेश्चन, सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किस देश में किया जा रहा है? तो ऑस्ट्रेलिया के अंदर। ऑस्ट्रेलिया के अंदर सातवें हिंद महासागर सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। सातवें हिंद सम्मेलन के बारे में कुछ अपन स्टेटिक्स जीके कवर कर लेते हैं। इसका आयोजन 9 से 10 फरवरी 2024 के मध्य हुआ था। आयोजन स्थल पर्थ ऑस्ट्रेलिया के अंदर इसका आयोजन हुआ था। थीम क्या रखी थी? Toward a stable and sustainable India ocean, ठीक है, इंडियन ओशन जो इसकी थीम रखी गई थी। भारत की तरफ से हिस्सा कौन लेंगे? तो विदेश मंत्री एस जयशंकर ने हिस्सा लिया था। ये मैंने उस कार्यक्रम की एक फोटो लगाती थी। तो है ये है विदेश मंत्री एस जयशंकर जिन्होंने सातवें हिंद महासागर सम्मेलन के अंदर भाग लिया था। हिंद महासागर सम्मेलन का पहला संस्करण 2016 के अंदर सिंगापुर के अंदर हुआ था, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है ये सातवें क्रम का है और जो पहले क्रम का हिंद महासागर सम्मेलन था वो 2016 के अंदर सिंगापुर के अंदर हुआ था। बात करते हैं हिंद महासागर की। हिंद महासागर सम्मेलन है तो हिंद महासागर के बारे में स्टेटिक्स जीके मैं आपको कवर करवा देता हूँ। हिंद महासागर विश्व का तीसरा सबसे बड़ा महासागर है और पृथ्वी के जलीय सतह क्षेत्र का लगभग 20% इसके अंदर शामिल है। मॉरिसन और जो रियूनियन द्वीप है वो फ्रांस का हिस्सा है और ज्वालामुखी प्रक्रिया से उत्पन्न द्वीप है जो कि हिंद महासागर के अंदर है। और इस महासागर का सबसे बड़ा द्वीप अगर आपसे पूछो तो आप बढ़ाओगे मेडागास्कर। मेडागास्कर जो द्वीप है वो इस महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है। इसके अलावा हिंद महासागर सम्मेलन की बात हुई है तो पिछले कुछ दिनों में मैंने आपको कौन कौन से सम्मेलन पढ़ाए हैं उसको एक बार रिवाइज करवा लेता हूँ। कोप 28 शिखर सम्मेलन है वो दुबई यूएई के अंदर हुआ था। विश्व निवेश सम्मेलन है वो नई दिल्ली के अंदर आयोजित हुआ था। हेमफेस्ट 2023 है वो अहमदाबाद के अंदर आयोजित हुआ था। जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2023 है वो नई दिल्ली के अंदर आयोजित हुआ था। वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 है वो नई दिल्ली के अंदर हुआ था। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 भी नई दिल्ली भारत के अंदर हुआ था। सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म दम सम्मेलन वो भोपाल मध्य प्रदेश के अंदर हुआ था। और ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 का वो जोहानसबर्ग दक्षिण अफ्रीका के अंदर आयोजित हुआ था। तो ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट आपको ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन क्या है? सरकार के द्वारा किस देश की सीमा पर बाड़, जिसको फेंसिंग बोलते हैं या बाड़ बोलते हैं, बॉर्डर बोलते हैं, वो लगाने का फैसला किया है? तो म्यांमार। भारत सरकार ने म्यांमार की सीमा पर फेंसिंग करने का या बाड़ लगाने का फैसला किया है। ऐसा क्यों किया है? तो केंद्र सरकार 1643 किलोमीटर, ये 1643 किलोमीटर की सीमा है जो भारत और म्यांमार के मध्य लगती है, उस पर घुसपैठिए और विद्रोहियों की भारत में एंट्री को रोकने के लिए बाड़ या फेंसिंग लगवाई जाएगी। मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और अरुणाचल प्रदेश की सीमा म्यांमार से लगती है। ये देखिए चार राज्य हैं जिसके अंदर ये अरुणाचल प्रदेश राज्य है जो सबसे अधिक सीमा साझा करता है, किसके साथ? म्यांमार के साथ 520 किलोमीटर है। इसके बाद अगला राज्य है नागालैंड जो कि म्यांमार के साथ सबसे कम सीमा साझा करता है 215 किलोमीटर की। इसके बाद है मणिपुर जो कि तीन सौ अंठानवे किलोमीटर की सीमा साझा करता है म्यांमार के साथ। और लास्ट में है मिजोरम जो कि सब दूसरी सबसे अधिक सीमा साझा करता है 510 किलोमीटर की म्यांमार के साथ। तो टोटल इस प्रकार सोलह किलोमीटर की सीमा भारत और म्यांमार साझा करता है, जिससे घुसपैठिए और विद्रोही भारत के अंदर एंट्री करते हैं। उस एंट्री को रोकने के लिए बाड़ या फेंसिंग लगाने की एक केंद्र सरकार ने योजना शुरू की है। मणिपुर के मोहरे में 10 किलोमीटर की दूरी पर पहले ही बाड़ लगाई जा चुकी है। अरुणाचल प्रदेश और मणिपुर में हर एक किलोमीटर की दूरी पर फेंसिंग की जाएगी। म्यांमार के बारे में कुछ स्टेटिस्टिक्स जीके अपन कवर कर लेते हैं। म्यांमार देश है, उसकी राजधानी है नयपीडा। नयपीडा म्यांमार की राजधानी है। वर्तमान में राष्ट्रपति है माइंट इसवेर, जो कि कार्यवाहक राष्ट्रपति है। मुद्रा चलती है कयाप, और ये म्यांमार की एक मैप मैंने आपको यहाँ पर दी है। इसके अलावा भारत के साथ पड़ोसी देशों की अपन बात कर लेते हैं। भारत के साथ पड़ोसी देश जिनके साथ भारत सीमा साझा करता है, एक तो है बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ चार हजार छियानवे किलोमीटर की सीमा साझा करता है और बांग्लादेश के साथ भारत के असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल राज्य सीमा साझा करते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा दूसरा देश है चीन। चीन के साथ भारत चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जिसके अंदर लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश राज्य सीमा साझा करते हैं। एक देश है पाकिस्तान, जिसके साथ भारत तीन हजार तीन सौ तेईस किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जिसमें गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर और लद्दाख राज्य सीमा साझा करते हैं। नेपाल के साथ भारत सत्रह सौ इक्यावन किलोमीटर की सीमा साझा करते हैं, जिसके अंदर उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, उत्तराखंड राज्य स्थित है। म्यांमार है वो सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर की सीमा साझा करता है भारत के साथ, जिसके अंदर मैंने आपको बता दिया है अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मिजो मिजोरम और मणिपुर राज्य इसकी सीमा साझा करते हैं। भूटान छह सौ निन्यानवे किलोमीटर की सीमा साझा करता है, जिसके अंदर सिक्किम, असम, पश्चिम बंगाल और अरुणाचल प्रदेश राज्य सीमा साझा करते हैं। सबसे कम कोई सीमा साझा करता है तो वो है अफगानिस्तान, एक सौ छह किलोमीटर की, जिसके अंदर लद्दाख, जो पाक अधिकृत लद्दाख है, वो भारत के साथ सीमा साझा करता है अफगानिस्तान देश के साथ। तो एक सौ छह किलोमीटर अफगानिस्तान सबसे कम सीमा साझा करता है। इसके अलावा अगर सबसे अधिक सीमा की बात की जाए तो वो भारत बांग्लादेश के साथ साझा करता है चार हजार छियानवे किलोमीटर की, जो कि असम, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और पश्चिम बंगाल राज्य के साथ स्थित है। अगला क्वेश्चन, आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष पर पहुंचने वाले पहले भारतीय तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो Jasprit Bumrah. Jasprit Bumrah ICC test ranking में शीर्ष पर पहुंचने वाले पहले भारतीय तेज गेंदबाज बने हैं। पहले भारतीय तेज गेंदबाज बने हैं क्योंकि इससे पहले तीन जो भारतीय गेंदबाज हैं वो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष पर पहुंच चुके हैं, जिसके अंदर रविचंद्र अश्विन, रविंद्र जडेजा और बिशन सिंह बेदी, लेकिन वो तीनों ही स्पिनर थे और चौथे खिलाड़ी और पहले तेज गेंदबाज जसप्रीत बुमराह बने हैं जो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में शीर्ष स्थान पर पहुंचे हैं। यह है जसप्रीत बुमराह की एक फोटो। स्पोर्ट्स current अफेयर अपन ने पिछले कुछ दिनों में क्या पढ़ा है उसके एक बार रिवाइज कर लेते हैं। Rohit Sharma T twenty cricket में सबसे ज्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बने हैं। विश्वनाथ आनंद को पछाड़कर आर प्रज्ञानंदन भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बने हैं। दिसंबर 2023 के लिए ICC player of the month Pat Cummins और दीप्ति शर्मा बनी है। पैट कमिंस तो मेंस के अंदर बनी है और वुमेन्स के अंदर दीप्ति शर्मा बनी है। बीच गेम्स 2024 में मध्य प्रदेश ने पहला स्थान हासिल किया था। इसके अलावा रियल मैड्रिड ने बार्सिलोना को हराकर स्पेनिश सुपर कप जीता है। यूनाइटेड कप, जो टेनिस का यूनाइटेड कप होता है, वो 2024 का खिताब जर्मनी ने पोलैंड को हराकर जीता है।
इंग्लैंड की सू रेडफर्न ऑस्ट्रेलिया और दक्षिण अफ्रीका के बीच आगामी महिला टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय सीरीज में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी द्वारा नियुक्त पहली महिला न्यूट्रल एम्पायर होगी। इसके अलावा बात की जाए आईसीसी की तो इसकी स्थापना 15 जून 1909 में हुई थी, जिसका मुख्यालय दुबई संयुक्त अरब अमीरात के अंदर है। वर्तमान में अध्यक्ष है ग्रेग बार्कले, सीईओ है जॉब अर्लाडिस। इसके अलावा ये क्रिकेट के लिए वैश्विक शासी निकाय है, ये इसका लोगो है। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल आईसीसी की फुल फॉर्म है। अगला क्वेश्चन क्या है? पहली बार फिट इंडिया मूवमेंट में ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नरेंद्र कुमार यादव। नरेंद्र कुमार यादव को फिट इंडिया मूवमेंट में ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। भारतीय राजस्व सेवा जिसको आई आर एस बोलते हैं, जो आई I R S अधिकारी नरेंद्र कुमार यादव है, उसको फिट इंडिया मूवमेंट के लिए ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है। ये नरेंद्र कुमार जी की एक फोटो है। यादव 2009 में भारतीय राजस्व सेवा के अधिकारी बने थे। फिट इंडिया मूवमेंट क्या है? तो इसकी शुरुआत 29 अगस्त 2019 को हुई थी। इसका उद्देश्य क्या है? दैनिक जीवन में शारीरिक गतिविधियां और खेल को शामिल करने के लिए प्रोत्साहित करना इसका मुख्य उद्देश्य है। वर्तमान के अंदर कौन कौन से ब्रांड के कौन कौन से ब्रांड एम्बेसडर बने हैं नए, उसका मैं एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। जो बोट कंपनी है उसके ब्रांड एम्बेसडर बने हैं Ranveer Singh. ICC world cup 2023 के ब्रांड एम्बेसडर बने थे शाहरुख खान, ठीक है। और एक ब्रांड आता है रेडो, उसकी जो ब्रांड एम्बेसडर वो है कैटरीना कैफ। त्रिपुरा पर्यटन ब्रांड के एम्बेसडर बने हैं सौरव गांगुली। पेप्सिको इंडिया के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रणवीर सिंह। एनएमडीसी के ब्रांड एम्बेसडर हैं निखत जरीन, मुक्केबाज निखत जरीन। चुनाव आयोग नेशनल आइकन कौन बने थे 2023 के अंदर? तो राजकुमार राव। पुमा के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं मोहम्मद शमी। उत्तराखंड के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं प्रसून जोशी। उत्तराखंड के पहले जो ब्रांड एम्बेसडर थे वो थे ऋषभ पंत। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2024 का शुभंकर क्या है? तो कल खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2024 के शुभंकर घोषित हुए थे और शुभंकर बनाया गया था अष्टलक्ष्मी को। अष्टलक्ष्मी क्या है, अगली स्लाइड पर अपन डिटेल एनालिसिस से समझ लेते हैं। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम 2024 के चौथे संस्करण के लिए असम के मुख्यमंत्री हेमंत विश्वा शर्मा, ये हेमंत विश्वास शर्मा है जो कि असम के मुख्यमंत्री, उन्होंने शुभंकर जर्सी और लोगो लॉन्च कर दिया है। शुभंकर क्या रखा है? तो अष्टलक्ष्मी एक तितली होती है। अष्टलक्ष्मी क्या होती है? तो पूर्वोत्तर भारत की समृद्ध जैव विविधता और प्राकृतिक वैभव का प्रतिनिधित्व करने वाली एक तितली होती है अष्टलक्ष्मी, और इसको शुभंकर रखा गया है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2024 के चौथे संस्करण के लिए। असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत विश्वास शर्मा और इन्होंने शुभंकर जर्सी और लोगों को कल लॉन्च किया था। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के बारे में कुछ अपन जीके कवर कर लेते हैं। ये चौथा संस्करण है जो कि 19 से 29 फरवरी 2024 के मध्य होना है। आयोजन स्थल क्या होगा? तो गुवाहाटी असम के अंदर होगा। ये इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जा सकता है, थ्री स्टार लगा लेना। टोटल 20 खेल होंगे जिसके अंदर 4500 एथलीट भाग लेंगे और 200 से अधिक यूनिवर्सिटी उसके अंदर जाएगी, तो आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। पिछले कुछ दिनों के अंदर प्रमुख जो खेल प्रतियोगिताएं हुई है उनके शुभंकर क्या रखे गए हैं उनका रिवाइज कर लेते हैं। सी एन सी ए वो खेलो इंडिया शीतकालीन गेम्स 2024 के शुभंकर हैं। वीरा मंगाई है वो खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 के शुभंकर हैं। मोगा सैंतीसवें नेशनल गेम्स 2023 के शुभंकर थे। वीरा जो चीता है एक वीरा, वो महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 का शुभंकर था।
ब्लेज और टेक तेरहवें आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का शुभंकर था। फेई फेई एशियन पैरा गेम्स 2023 का शुभंकर था। और जो जीतू है वो तीसरा खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 का शुभंकर था, जो कि इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में भारत रत्न 2024 से किससे सम्मानित किया गया है? ऑप्शन नंबर एक है पीवी नरसिम्हा राव, ऑप्शन नंबर दो है चौधरी चरण सिंह, ऑप्शन नंबर तीन है एम एस स्वामीनाथन। तो उपरोक्त तीनों लोगों को भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया है। इसके अलावा दो लोगों को और भी किया गया है, कौन कौन है पूरे मैटर को डिटेल एनालिसिस से कवर कर लेते हैं। 2024 के लिए पांच लोगों को भारत रत्न दिया गया है, जिसके अंदर एक है कर्पूरी ठाकुर। तेईस जनवरी को बिहार के जो पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर है उनको भारत रत्न देने का ऐलान किया गया था और इनको मरणोपरांत दिया जा रहा है। यह है कर्पूरी ठाकुर की फोटो, यह है कर्पूरी ठाकुर जी, ठीक है। इसके अलावा लाल कृष्ण आडवाणी, लाल कृष्ण आडवाणी का जन्म 8 नवंबर 1927 को कराची के अंदर हुआ था, जो कि वर्तमान में पाकिस्तान के अंदर पड़ता है, ठीक है। और ये भाजपा के संस्थापक सदस्य थे। 1970 से उन्नीस सौ उन्नीस के मध्य चार बार राज्यसभा के सदस्य रह चुके हैं। 2015 में इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया जा चुका है और उन्नीस सौ उन्नीस से उन्नीस सौ इक्यानवे तक लोकसभा में अंदर नेता प्रतिपक्ष भी रह चुके हैं। तो ये है लाल कृष्ण आडवाणी जी, ठीक है, ये लाल कृष्ण आडवाणी जी की फोटो है। इसके अलावा जो पीवी नरसिम्हा राव है इनको भी भारत रत्न दिया गया था। इनका जन्म 28 जून 1921 को जो लकेनपल्ली तेलंगाना के अंदर हुआ था। नरसिम्हा राव भारत के नौवें प्रधानमंत्री थे। उनका कार्यकाल था उन्नीस सौ इक्यानवे से उन्नीस सौ छियानवे के मध्य। भारत के रक्षा मंत्री, विदेश मंत्री और गृह मंत्री भी ये रह चुके हैं और ये आंध्र प्रदेश के सीएम रह चुके हैं उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ तिहत्तर के मध्य। तो इनको राजनीति का बहुत ही गहरा अनुभव था पीवी नरसिम्हा राव, और इनको भारत रत्न 2024 के लिए चुना गया था, ठीक है। पीवी नरसिम्हा राव की ये फोटो है, ये है पीवी नरसिम्हा राव। इसके अलावा जो चौधरी चरण सिंह है, चौधरी चरण सिंह का जन्म 23 दिसंबर 1902 को नूरपुर मेरठ जिले उत्तर प्रदेश के अंदर हुआ था। ये भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे। 23 दिसंबर को राष्ट्रीय किसान दिवस मनाया जाता है इनके जन्मदिन पर, क्योंकि चौधरी चरण सिंह का जन्म कब हुआ था मैंने आपको बताया था, 23 दिसंबर 1902 को हुआ था मेरठ जिले के अंदर, उत्तर प्रदेश के अंदर। और इसी उपलक्ष्य के अंदर 23 दिसंबर को अपन राष्ट्रीय किसान दिवस मनाते हैं। भारत के पांचवें प्रधानमंत्री थे चौधरी चरण सिंह, इनको भी 2024 के लिए भारत रत्न के लिए चुना गया है। यह है चौधरी चरण सिंह की फोटो। इसके अलावा M S Swaminathan, M S Swaminathan इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है, इनको भी भारत रत्न दिया गया 2024 के लिए। ये फोटो है एम एस स्वामीनाथन की। इंपॉर्टेंट क्यों है सर, ये कौन थे? तो ये भारत में हरित क्रांति के जन्म जनक थे और इनका जन्म हुआ था 7 अगस्त 1925 को कुंभकोणम तमिलनाडु के अंदर। और ये पौधों के जेनेटिक साइंटिस्ट थे, ठीक है, जेनेटिक साइंटिस्ट थे और हरित क्रांति के जनक थे। 7 अगस्त 1925 को तमिलनाडु में इनका जन्म हुआ था। इनको बहुत ही अच्छे अच्छे पुरस्कार मिल चुके हैं, इनके पुरस्कार आप याद करने की कोशिश करना। 1967 के अंदर इनको पद्मश्री मिल चुका है। उन्नीस सौ इकहत्तर में जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड है वो भी मिल चुका है। उन्नीस सौ बहत्तर में इनको पद्म भूषण मिला है। उन्नीस सौ उन्नीस में इनको पद्म विभूषण मिला है और उन्नीस सौ इक्यानवे के अंदर इनको टायरल अवार्ड मिला है। तो ये प्रमुख इन पांचों हस्तियों को जो आज तक अवार्ड मिल चुके हैं, कहाँ से ये बिलोंग करते हैं और इनका क्या हिस्ट्री रहा है, सारी चीजें अपन ने कवर कर ली। अब भारत रत्न क्या होता है इसके बारे में देख लेते हैं।
भारत रत्न सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है भारत का। कला, साहित्यिक, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा, जनसेवा में उत्कृष्ट योगदान देने वालों को ये दिया जाता है। भारत रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ चौपन के अंदर हुई थी। भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन। सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति थे। उन्नीस सौ चौपन के अंदर भारत रत्न की शुरुआत की थी। कला, साहित्यिक, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा और जनसेवा में उत्कृष्ट योगदान देने वालों को ये पुरस्कार दिया जाता है और ये भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, विश्व दलहन दिवस कब मनाया जाता है? जो विश्व दलहन दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो 10 फरवरी को, यानी दालों के लिए जो विश्व दिवस है वो कब मनाया जाता है? 10 फरवरी को मनाया जाता है। विश्व दलहन दिवस मनाने की घोषणा 2019 के अंदर हुई थी, ठीक है। थीम की थी तो दालें पौष्टिक मिट्टी और लोग, दालें पौष्टिक मिट्टी और लोग 2024 की विश्व दलहन दिवस की थीम थी। उद्देश्य क्या है इस दिवस का? तो दालों के पोषण और पर्यावरणीय लाभों के बारे में जागरूकता बढ़ाना इस दिवस का मुख्य उद्देश्य है। अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष कब मनाया गया था? तो 2016 के अंदर अंतर्राष्ट्रीय दलहन दिवस मनाया गया था। कुछ फरवरी माह के मैं आपको इंपॉर्टेंट दिवस रिवाइज करवा देता हूँ। 4 फरवरी को श्रीलंका का राष्ट्रीय दिवस होता है। 4 से 12 फरवरी के मध्य अंतर्राष्ट्रीय विकास सप्ताह मनाया जाता है। 6 फरवरी को महिला जननांग विकृति के प्रति शून्य सहनशीलता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस होता है। 6 फरवरी को सुरक्षित इंटरनेट दिवस होता है। 10 फरवरी को राष्ट्रीय कर्मी मुक्ति दिवस मनाया जाता है। 12 फरवरी को राष्ट्रीय उत्पादकता दिवस मनाया जाता है। 13 फरवरी को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है। वहीं 13 फरवरी को सरोजनी नायडू की जयंती भी होती है। 13 फरवरी को ही अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस मनाया जाता है। 14 फरवरी को विश्व जन्मजात हृदय दोष जागरूकता दिवस मनाया जाता है। 16 फरवरी को विश्व मानवता विज्ञान दिवस मनाया जाता है। 20 फरवरी को अरुणाचल प्रदेश स्थापना दिवस मनाता है। 20 फरवरी को ही मिजोरम अपना स्थापना दिवस मनाता है। 20 फरवरी को ही विश्व सामाजिक न्याय दिवस मनाया जाता है। 21 फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस मनाया जाता है, जो कि इनमें सबसे इंपॉर्टेंट है। 22 फरवरी को विश्व चिंतन दिवस मनाया जाता है। 23 फरवरी को विश्व शांति और समझ दिवस मनाया जाता है। 24 फरवरी को केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस मनाया जाता है। 27 फरवरी को विश्व एनजीओ दिवस मनाया जाता है। 28 फरवरी को राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और 28 फरवरी को ही दुर्लभ रोग दिवस मनाया जाता है। ये थे फरवरी के इंपॉर्टेंट दिवस जिसको आपको याद करने की कोशिश करना है। और विश्व दलहन दिवस कब मनाया जाता है? 10 फरवरी को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन क्या है? एनपीसीआई के गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में कौन बने हैं या कौन चुने गए हैं? एनपीसीआई कौन है? सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है, National Payment Corporation of India, इसकी फुल फॉर्म होती है एनपीसीआई की। जब आप यूपीआई वगैरह करते हो तो आपको एनपीसीआई के बारे में जानकारी होगी। और उसके गैर कार्यकारी अध्यक्ष कौन नियुक्त हुए हैं? तो अजय कुमार चौधरी। अजय कुमार चौधरी जी को एनपीसीआई के गैर कार्यकारी अध्यक्ष बनाया गया है। National Payment Corporation of India NPCI की फुल फॉर्म है।
तो एनपीसीआई के द्वारा बोर्ड के गैर कार्यकारी अध्यक्ष और स्वतंत्र निर्देशक के रूप में अजय कुमार चौधरी को नियुक्त करने की घोषणा की है। ये अजय कुमार चौधरी जी की फोटो है। चौधरी ने विश्वमोहन महापात्रा का स्थान लिया है। इससे पहले जो एनपीसीआई है उसके गैर कार्यकारी अध्यक्ष कौन थे? विश्वमोहन महापात्रा थे, उनकी जगह लेंगे चौधरी साहब अजय कुमार चौधरी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उससे पहले एनपीसीआई के बारे में कुछ चीजें अपन देख लेते हैं। एनपीसीआई क्या है? तो National Payment Corporation of India Bharat में खुदरा भुगतान और निपटान प्रणाली को संभालने वाला एक प्रमुख संगठन है, यानी यूपीआई को संभालने वाला एक प्रमुख संगठन है। एनपीसीआई की स्थापना 2008 में हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई महाराष्ट्र के अंदर है। हाल ही में कुछ महत्वपूर्ण नुक्ते मैं आपको रिवाइज करवा देता हूं। जो पेप्सिको इंडिया है उसके नए सीईओ कौन बने हैं? तो जागृत कोटेचा बने हैं। यूपीएससी के सदस्य के रूप में शीलवर्धन सिंह ने भी नियुक्ति ली थी। भूटान के नए प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे बने थे। महाराष्ट्र के नए डीजीपी रश्मि शुक्ला बनी थी, जो कि पहली महिला डीजीपी भी थी। दक्षिणी नौसेना कमान के चीफ ऑफ स्टाफ बने थे उपल कुंडू। यूरोपीय निवेश बैंक के अध्यक्ष बनी थी नादिया कैल्विनो। विदेश मंत्रालय के नए प्रवक्ता बने थे रणधीर जायसवाल और सेंथिल पांडियन सिंह को डब्ल्यूटीओ में भारत के राजदूत के रूप में नई नियुक्ति दी गई थी। अगला क्वेश्चन क्या है? अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मीर मोहम्मद फारूक नाजकी का निधन हो गया है, वे क्या थे? अभी वीर मोहम्मद फारूक नागजी का निधन हुआ था, जो कि एक पत्रकार और कवि थे। तो ऑप्शन नंबर चार ए और बी दोनों इसके अंदर राइट ऑप्शन हो गए। जो मीर मोहम्मद फारूक नाजकी थे वो एक पत्रकार और एक कवि थे, एक जर्नलिस्ट और एक पोइट थे। इनका जन्म 14 फरवरी 1940 को हुआ था। कहाँ पर हुआ था? श्रीनगर के अंदर हुआ था। इन्होंने ऑल इंडिया रेडियो कश्मीर और दूरदर्शन में कई महत्वपूर्ण पदों पर काम किया है। इंपॉर्टेंट लाइन ये है, उन्नीस सौ पंचानवे में नाजकी को उनकी जो कविता पुस्तक थी पलकों में आग, उसके लिए कश्मीरी में साहित्यिक अकादमी पुरस्कार दिया गया था। ये इंपॉर्टेंट है। उन्नीस सौ पंचानवे के अंदर जो नाजकी की कविता पुस्तक थी, पुस्तक का नाम क्या था? पलकों में आग, उसके लिए कश्मीर में साहित्यिक अकादमी पुरस्कार दिया गया था नाजकी को। यह है नाजकी की फोटो। कश्मीर में इनका जन्म हुआ था चौदह फरवरी उन्नीस सौ चालीस को। ऑल इंडिया रेडियो कश्मीर और दूरदर्शन के अंदर इन्होंने अच्छा कार्य किया है। साहित्यिक अकादमी अवार्ड की बात हुई है तो इसके बारे में अपन स्टेटिक्स जीके कवर कर लेते हैं। पहली बार ये पुरस्कार सन 1955 में दिया गया था। इसकी स्थापना 12 मार्च उन्नीस सौ चौपन को हुई थी। साहित्यिक अकादमी का जो मुख्यालय वो नई दिल्ली के अंदर है। अध्यक्ष माधव कौशिल है। वर्तमान में सचिव के श्री श्रीनिवासन राव है। साहित्यिक अकादमी पुरस्कार 2023 किस किस को दिया गया है? तो हिंदी के अंदर संजीव को दिया गया है मुझे पहचानो लेखन के लिए। अंग्रेजी के अंदर नीलम सरन गौर को दिया गया है रिक्वियम इन राग जानकी पुस्तक के लिए। तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन क्या है? उससे पहले हाल ही में निधन की बात हुई है, अभी इनका निधन हुआ है मीर मोहम्मद फारूक नाजकी का। तो पिछले कुछ दिनों में जो भी निधन हुए उनके बारे में अपन जान लेते हैं। एक शास्त्रीय गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हुआ था, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको अच्छे से पढ़ाया था। फिल्म निर्माता विनू का निधन हुआ था। हॉलीवुड एक्टर क्रिश्चियन ओलिवर का निधन हुआ था। संगीत संगीत सम्राट उस्ताद राशिद खान का निधन हुआ था।
जर्मनी के दिग्गज फुटबॉलर फ्रांज बेकनबाउर का निधन हुआ था। तमिल सुपरस्टार और राजनेता विजयकांत का निधन हुआ था। भारतीय अमेरिकी शिक्षाविद वेद प्रकाश नंदा का निधन हुआ था और विजयकांत जो कि नेता और अभिनेता थे, इनका निधन हुआ था। तो आपको ध्यान रखना है, ये इंपॉर्टेंट निधन अपने पिछले कुछ दिनों में पड़े थे। अगला क्वेश्चन क्या है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले पहले भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर कौन बने हैं? ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर का मतलब है ऑस्ट्रेलिया के अंदर जो संसद बनते हैं, सांसद बनते हैं, उनको सीनेटर बोलते हैं। और भगवत गीता पर हाथ रखकर शपथ लेने वाले पहले भारतीय मूल के ऑस्ट्रेलियाई सीनेटर कौन बने हैं? वरुण घोष। वरुण घोष के बारे में जान लेते हैं। भारतीय मूल के बैरिस्टर वरुण घोष ऑस्ट्रेलिया की संसद में भगवत गीता पर शपथ लेने वाले पहले सीनेटर बने हैं। वरुण घोष का जन्म उन्नीस सौ पिचासी में भारत में हुआ था। वे ऑस्ट्रेलियाई संसद में पहले ऐसे सदस्य हैं जिसने भारत में जन्म लिया था, यानी भारत में जन्मे हैं और ऑस्ट्रेलिया के सीनेट के सदस्य बने हैं, ऐसे पहले भारतीय हैं। वे वॉशिंगटन में विश्व बैंक के सलाहकार के रूप में भी काम कर चुके हैं। ये उनकी फोटो है, ठीक है, तो ये उनकी फोटो है वरुण घोष की। ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान में प्रधानमंत्री है एंथनी अल्बानीजा। राजधानी है कैनबरा, मुद्रा है ऑस्ट्रेलियन डॉलर। क्षेत्रफल के हिसाब से दुनिया का छठा सबसे बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया और ये ऑस्ट्रेलिया की मैप है, ठीक है। और ये कैनबरा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी यहाँ पर बिल्कुल एकदम साइड में आती है। अगला क्वेश्चन, नॉर्थ ईस्ट पर कौन सा राज्य पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने वाला पहला राज्य बना है? नॉर्थ ईस्ट का पहला ऐसा कौन सा राज्य है जो पुरानी पेंशन स्कीम लागू करने वाला पहला राज्य बना है? तो सिक्किम। सिक्किम नॉर्थ ईस्ट का पहला राज्य है जो ओपीएस लागू करने वाला पहला राज्य बना है। पूरा मैटर क्या है, सिक्किम के सीएम कौन है? प्रेम सिंह तमांग गोले। तो सिक्किम के सीएम प्रेम सिंह ने पुरानी पेंशन स्कीम को बहाल करने की घोषणा की है। एक अप्रैल 2006 या उसके बाद नियुक्त कर्मचारियों को पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ दिया जाएगा। तो एक अप्रैल या 2006 या उसके बाद में जो भी कर्मचारी नियुक्त हुए उनको पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ दिया जाएगा। सिक्किम ने राज्य सरकार के साथ चार साल की सेवा पूरी कर चुके स्थायी कर्मचारियों को नियमित किया जाएगा। यानी संविदा बेस पर जो कर्मचारी लगे हुए हैं और चार साल तक सिक्किम सरकार के साथ उन्होंने अगर काम किया है तो उनको अब स्थायी कर दिया जाएगा। ओपीएस क्या है? बार बार ओपीएस का जिक्र हो रहा है, ओल्ड पेंशन स्कीम का जिक्र हो रहा है, तो ये पुरानी पेंशन स्कीम है क्या? तो कर्मचारियों को रिटायर होने के बाद अंतिम वेतन के आधे के बराबर रकम हर महीने पेंशन के रूप में मिलती है ओपीएस के अंदर। यानी जब भी कोई कर्मचारी रिटायर्ड होगा, जो उसके अंतिम मंथ की सैलरी होगी उसकी आधी, उसकी फिफ्टी परसेंट उसको पेंशन के रूप में दी जाएगी ओपीएस के तहत। ओपीएस को 2004 में बंद कर दिया गया था। 2004 के बाद ओपीएस के स्थान पर राष्ट्रीय पेंशन योजना को लागू किया गया था, एनपीएस को, नेशनल पेंशन योजना को शुरू किया था 2004 के बाद। 2004 से पहले ओपीएस लागू थी, लेकिन 2004 में ओपीएस को हटा दिया गया था, ठीक है। सिक्किम के बारे में बात की जाए तो सिक्किम की राजधानी है गंगटोक। सिक्किम के वर्तमान में राज्यपाल है लक्ष्मण प्रसाद आचार्य। मुख्यमंत्री है प्रेम सिंह तमांग। भारत का पहला जैविक राज्य सिक्किम है। विश्व की तीसरी सबसे जो ऊंची चोटी कंचनजंगा है वो भी सिक्किम के अंदर है। कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान भी यहीं पर है। सिक्किम भूटान नेपाल चीन से घिरा हुआ है। जो सिक्किम है वो भूटान नेपाल और चीन तीन ओर से तीन देशों से घिरा हुआ है, भूटान नेपाल और चीन से। ये मैप में आप यहाँ से देख सकते हो, ये किसके पूर्व के अंदर भूटान है, पश्चिम के अंदर नेपाल है और उत्तर के अंदर चीन है, ठीक है। ये तीन ओर से घिरा हुआ है सिक्किम, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उससे पहले बात हुई है कि जो ओपीएस है वो लागू करने वाला पहला राज्य कौन बना है। पहले राज्य के बारे में मैं आपको बता देता हूँ। पहले राज्य को लेकर अपन ने पिछले कुछ दिनों में इंपॉर्टेंट Current Affairs क्या देखा है। देश का पहला डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय वो हैदराबाद के अंदर खुला था। जाति जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य आंध्र प्रदेश है। भारत की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी की शुरुआत असम राज्य ने शुरू की है। पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर है। भारत का पहला गर्ल्स सैनिक स्कूल की शुरुआत मथुरा यूपी के अंदर हुई थी। देश का पहला डाई स्काई पार्क है वो पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र के अंदर बना था। अनाथ बच्चों के लिए योजना बनाने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश था। देश का पहला एआईसीटी लखनऊ उत्तर प्रदेश बनेगा। मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय महिला अक्षता कृष्णामूर्ति है। तो आपको ये चीजें ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन, स्वाति पोर्टल का शुभारंभ किसने किया था? तो वो किया था अजय कुमार सूद। अजय कुमार सूद ने कल स्वाति पोर्टल का शुभारंभ किया था। प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर अजय कुमार सूद ने भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान अकादमी में महिलाओं के लिए प्रौद्योगिकी और नवाचार से जुड़े स्वाति पोर्टल का शुभारंभ किया था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अपन ने पिछले कुछ दिनों में इंपॉर्टेंट पोर्टल और ऐप कौन कौन से पढ़े हैं। डिजिटल कोर्ट 2.0 है, वो किसने जारी किया है? पीएम मोदी ने। तुअर दाल खरीद पोर्टल है वो अमित शाह ने जारी किया था। ई जागृति पोर्टल है वो केंद्रीय उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था। ग्राम मंच एप्लीकेशन पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था। पाट मित्रों एप्लीकेशन कपड़ा मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया था। इसके अलावा मेरा युवा भारत है वो नरेंद्र मोदी के द्वारा जारी किया गया था। आई स्टार्ट टैलेंट कनेक्ट वो राजस्थान सरकार के द्वारा जारी किया गया था। रोजगार प्रयाग पोर्टल उत्तराखंड सरकार के द्वारा जारी किया गया था। सरपंच संवाद ऐप है वो असम के राज्यपाल के द्वारा जारी किया गया था। फ्लड वॉच ऐप है वो केंद्रीय जल आयोग के द्वारा जो भी बाढ़ वगैरह आती है उन पर निगरानी रखने के लिए फ्लड वॉच ऐप जारी किया गया था केंद्रीय जल आयोग के द्वारा। ये था 8 से लेकर 12 फरवरी के मध्य का इंपॉर्टेंट Current Affairs, जिसको अपन ने डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स जीके के साथ कवर करने की कोशिश की। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट की क्वालिटी और मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल वाला आइकन प्रेस कर लेना। उससे प्रतिदिन सुबह 6 बजे आपको Daily Current Affairs नाम से क्लास मिलेगी, जिसके अंदर 15 मिनट के अंदर अपन उस दिन के Current Affairs को डिटेल एनालिसिस और स्टैटिक्स जीके के साथ कवर कर लेंगे। अगर आपको किसी भी प्रकार की पीडीएफ चाहिए तो वो मिलेगी Telegram channel पे। Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel की लिंक है, वहां से आप Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। इस वीडियो को कर दीजिए लाइक, एक अच्छा सा कर दीजिए कमेंट। मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई जारी रखो, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। टेक केयर, जय हिंद।